Hello students, I am Parveer, class 10th exercise 3.6, first question के last 2 parts हमारे बचे होई हैं, 7th part हमारे पास students, 2 equation है, first equation is 10 upon x plus y plus 2 upon x minus y is equal to 4 and second equation is 15 upon x plus y minus 5 upon x minus y is equal to minus 2 ये 2 equation है students, इनको पहले linear equation में reduce करना है, then इनको solve करना है by any algebraic method, खीक है students, तो सबसे पहले हम इनको linear equation में reduce करना है, कैसे reduce करेंगे, हमने पिछले parts में क्या है, वैसे ही, सबसे पहले देखो, क्या पता रखाएंगी, जो variable है, ये जो variable हमारे पास इनी x और y, ये denominator में नहीं होने ज देखो, ये है, और इसके इंदर ये है, सबसे पहला काम ही होता है, सबसे पहले चेक करो, इन दोनों में similar क्या है, कुछ similar те देखो यहां पर दिवाड में x-y है यहां इसी तरह दी सiclesLL देखेंगे यह दोंनों इनमें देखो यहां पर दिवयरे त्रम दौनेंटर में x-y है और यहां पर और भी denominator में x-y है तो यहां पर इस one upon x-y denominator में xy-y का मतलब यह one upon x-y है ना तो इसको दूसरा variable अजुम कर लेंगे let q ठीक है and one upon x-y is equal to q students हमने दो assumption है वो अजुम कर ली है मतलब suppose कर ली हमने की one upon x plus y p अजुम कर लिया और one upon x-y q इससे क्या हो जाएंगी यह linear equation में reduce हो जाएं यानि one upon x plus y तो p हो चुबा है तो यहां पर कितना बच गया 10p बच गया सेमी सी तरह plus two upon x-y upon x-y यह वाली जो चीज है यानि one upon x-y यह तो q हो चुकी है तो यहां पर only two बच गया और बागी जो remaining part था वो q था is equal to four first equation से यह equation reduce होगे students ऐसा ही second equation है मेरे पास 15 upon x plus y upon x plus y तो p हो minus y upon x minus y तो क्यों हो चुका है upon x minus y का मतलब one upon x minus y ठीक है students और is equal to minus two यह तो equation आगी अभी linear equation है आप इनको किसी भी algebraic method यानि कि elimination substitution और cross multiplication method से solve कर सकते हैं मैंने बतार कि elimination सबसे जादा easy रहेगा और time भी आपको उसमें बचेगा तो elimination method से solve करेंगे तो देखें students elimination में क्या कि सबसे पहला step यह होता है क्या किसी variable का दोनों में से दोनों में coefficient बराबर है दोनों यहां पर यहां पर 5-5 यह देखो कि value बराबर है नहीं है नहीं क्यूं का बराबर है किसी भी बराबर नहीं है दोनों के इंदर coefficient तो हम एक का बराबर बनाएंगे तभी हम जो elimination method उसको आगे continue कर सकती है तो देखना strengths मैं यहां पर q का बनाता हूं कैसे बनाएंगो क्यूं का देखो यह 2 है यह 5 है बराबर कैसे बनाएंगे इसकी तो 5 से multiply करवाऊ दो 5-10 तो इस equation की multiply करवा देंगे 5 से और 36 equation की multiply करवा देंगे 2 से तो हमारे पास q के coefficient बराबर हो जाएंगे लेकिन multiply complete equation से होगी जैसे इस complete equation की 5 से multiply होने पर क्या हो जाएगी यह 10 की 5 से करेंगे तो 50P plus 2Q की 5 से करेंगे तो 10Q और is equal to 4 की 5 से करेंगे तो 20 same as this second equation की 2 से multiply होगी 15P की 2 से होगी तो 30P minus 5Q की 2 से होगी तो minus 10Q देखना students 10 10 और 10 बराबर हो गया यह सब करने से हमारे पास यहीं हमें करना था में हमारा जो मकसद था यहीं था minus 2 की जो 2 से करेंगे वो minus 4 हो जाएगी ठीक है इतना काफ हो गया इसमें कोई दिक्कत नहीं हो गया आप सभी को अब देखो अगला step होता है जो the coefficient एमने बराबर किये है जो पहले से बराबर थे यहां पर थे नित हमने बराबर किये हैं उनका sign change sign check करो यहां पर plus का है यहां पर minus का है sign अगर अपोजिट है तो equation को add कर दो और प्राइन सेम है तो पहली वाल्य आली से दूसरी को सब्ट्राइट कर गों यहां पर इसका प्लस मैरेव अपनिसल नप्रकल दूथ इढ़ 똑 इसे एकलेगा एस्टेयंस कर यह हो जाएगा यह पार-धेयर प्रफट कर दो दूसरी वर्यबल की वेलू भी आजाती है तो प्रफट कर दो चाहिए इसके अंदर मेरे पास क्यों की वेलू आजाएगी आप यहां पर भी पूट कर सकते हैं श्रेंट्स लेकिन यहां पर द्यान से देखिए बड़े-बड़े नंबर है 50, 10, 20, 30 तो यहां प से आप जो है पूट करने की कोशिश करने यहां पर जल्दी सोल हो जाएगा तो पी की वेलू 1 by 5 किसी भी एक्वेशन के अंदर पूट कर दो मैं इसके इंदर पूट कर रहा हूं इस पहली वारे एक्वेशन के अंदर तो देखना मेरे पास क्यों की वेलू आजाएगी पी सब्सक्राइब यहां पर टू पलस टू क्यू इस एक्वेशन कंप्लीट नहीं हुआ हमें तो एक्वेशन एक्स और वाई में थी तो मैं complex y ऐसके एक्वेशन सब्सक्राइब यहां से एक्वेशन इस बनेट क्यक्यू क्यू क्यू क्यों अपॉर एक्वाइंस वाई đâu तो Q की value है यहां से X और Y की value आएंगे students देखी द्यान से दोनों तरफ रसे प्रोकल कर दो सबसे पहले यह case लेते हैं इधर वाला left hand side वाला देखो इसमें और इसमें भी दोनों में denominator में उपर 1 है दोनों को reciprocal कर दो यह हो जाएगा X plus Y यह हो जाएगा 5 दोनों सादे अमने रसे प्रोकल कर दो तो X minus Y is equal to 1 students जनली जो पिछले पार्ट से उनमें यहां से दी वैलू आ जादे एक्स और Y की लेकिन यहां पर value नहीं है यहां पर दो equation हो रहा गई एक्स और Y में अब अगेन इन equation को हम solve कर देंगे एक्स और Y की value आजेगी question complete इस एको equation है दोनों elimination method से solve कर दो हमारे पास X और Y की value आजेगी elimination method से solve करने के लिए मैं इसको निच लिख रहाऊं दूसरी वाड़ equation को यहां पर Y का coefficient plus 1 है यहां पर Y का coefficient minus 1 है है दोनों में 1 एक में plus का एक में minus का तो हम यहां पर add कर देंगे plus Y से minus Y cancel X और X 2X और is equal to 5 और 1 6 X की value आजेगी 6 Y 2 cancel होकर 3 X की value कितनी आगी इस्ट्रेंट से 3 X की value आने के बाद अब इन दौनों में से किसी के इंदर put कर दो Y की value आजेगी तो मैं यहां पर put कर रहा हूँ Y की value के लिए X X की जिएपर 3 minus Y is equal to 1 है minus Y is equal to यह 3 उदर जागर minus का हो जाएगा minus Y is equal to 1 minus 3 minus 2 minus से minus cancel Y की value आगी इस्ट्रेंट से मेरे पास 2 तो X की value आगी 3 Y की value आगी 2 तो यह हमने जो है first question का 7th part कर लिया जैसे बाखी parts से बिल्कुल वैसा ही same उनकी तरही part है बस इसके अंदर हमारे पास last में है X Y की value नहीं आती X Y के अंदर again equation आजाती है उनको console करते हैं यह था आपके सामने 7th part अब हम करते है students 8 तो यह है students आपक X-Y is equal to 3 by 4 and second equation is students 1 by 2 3x plus y minus 1 by 2 into 3x minus y is equal to minus 1 by 8 इनको में क्या गरना है students question के अंदर का आगया y सबसे पहले इनको linear equation के अंदर reduce करना है उसके बाद इनको solve करना है तो linear equation के अंदर कैसे reduce करेंगे denominator से variable वाले ट्रम को अठा देंगे यानि variable को remove कर देंगे denominator से जैसे यहां पर X-Y दोनों equation के अंदर denominator में है तो denominator में नहीं रहने चीए denominator से हटाएंगे कैसे अठाएंगे जैसे में पिसले seven parts के अंदर किया वैसे इस last part के अंदर भी करना है सबसे पहले first run देखो दोनों के अंदर दोनों के अंदर क्या है जो similar हो उसको कोई variable कर लो तो देखना यहां पर भी one upon three X plus Y है और यहां पर भी one upon three X plus Y है दोनों में एक प्लस Y तो इसको उजुम करनो P let one upon three X plus Y is equal to P and second इसी प्रकार इसमें वान आप तरी एक्स माइनस वाई है इसमें भी one upon three X minus Y है इसको Q उजूम कर लो तो and 1 upon three X minus Y is equal to Q तो हमने पी और क्यू अजूम कर लिया और वन अपन थरी एकस प्लस य को प्याजूम कर लिया और वन अपन थरी एकस माइनस वाई को क्यू अजूम कर लिया अब हमारा क्या है यहां से अजूम कर लिया यह अजूम क्यू जिसको यहां पर हमने अपलाई करना है मलबीनी क्यों को पी औ सब्सक्राइब करते हैं यह सब्सक्राइब करते हैं यह सोल करते वाक्त थोड़ी जो दिख्कत देगा तो फ्रेक्शन को रिमूव कर देते हैं ताकि हमारी कैलकुलेशन और सॉल्यूशन निकालना वह इसी हो जाए तो फ्रेक्शन को कैसे रिमूब करते हैं जो भी ट्रम्स होती है उनका लसे मलोग और कंप्लेट एक्वेशन की मुल्टिप्लाइब करवाद उसस एक्वेशन की देखो यहां पर हमारे पास 228 टू ऐसे मुटिप्लाइब करवा गांगा इन तिनों के एक्वेशन की फ्रेक्शन की रिमूव हो जाएगा कर दो इक्वेशन की एक्वेशन की कर देंगे हमारे पास आंसर आजएगा आप किसी में सब्सक्राइब कर सकते हैं सबसे ज्यादा एजी रहेगा तो मैं उससे कर रहा हूं यहां 4 q से-4 q cancel दोनों q एट करेंगे हम are P plus 4p 8 p is equal to 3-1,2 P की व wre fifteen गया जाएगी 2 by 8 केंसलों कर 1 by 4 P किदिने आगा students 1 by 4 एक वरिबल की वेल्लवाणे के बाद आप उसको किसी इपी कशन के अदर पूट कर दो दोसरी वरिबल की वाल्यों आजएगी तो मैं यहाँ पर इन दोनों में से किसी के अंदर P के वालू पुट कर दूँगा, मेरे पास Q के वालू आ जाएगी, मैं इसके अंदर P के वालू पुट करा हूँ, तो देखना students, 4 इंटू P, P की ज़िए अपर 1 बाइ 4, is equal to 3, 4P, P की ज़िए अपर 1 बाइ 4, is equal to 3, 4 से 4 कैंस Q के वालू 1 बाइ 2, तो Q के वालू 1 बाइ 2 आ गई, P के वालू 1 बाइ 4 आ गई, लेकिन question में हमें X और Y के अंदर थी, तो हमें X और Y के वालू चाहिए, X और Y के वालू आगी यहां से, यहां से देखो students, पहले है 1 upon 3X प्लस Y, यह किस के एक वाल था, P के एक वाल था, और P साइड देखो, reciprocal लेलो, reciprocal लेंगे दोनों साइड, तो इसका उल्टा हो जाएगा 3X प्लस Y, और इसका उल्टा हो जाएगा 4, denominator में 1 आएगा, उसको को जटनी पड़ता लिखो, यह equation आगी, इसमें भी same दोनों तरफ reciprocal लेलो, यह हो जाएगा 3X माइनस Y is equal to 2, दो ही equation आगी हम यहाँ पर प्लस का वाई है, यहाँ पर माइनस का वाई है, Y से Y cancel हो जाएगा, एक variable eliminate हो गया, 3X और 3X, 6X is equal to 4 or 2, 6, X की वेलो आजाए, इसमें 6, यह 6 से तरह कर डिवाड़े में, cancel होकर 1, X की वेलो कितनी आगी, students, 1 आगी, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, X की वेलो आग Y की वेलो आजाएगे, 3 उदर चला जाएगा, minus में, 4 minus 3, Y की वेलो आगी, 1, Y की वेलो आगी, 1, तो X की वेलो आगी, 1, and Y की वेलो भी, 1, दौनों की वेलो 1 आगी, question complete, X और Y के लिए, अपने इन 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 इक question को solve कर दिया, तो इस पर गर आपने solve करना था, इसी के साथ आप